नमस्कार दोस्तों मैं मुस्कान वर्मा हिूमन राइट से आज आपके लिए कुछ नया लेकर आई हूँ तो आईए मैं आपको बताती हूँ फिर उसके बारे में आज का हमारा जो टॉपिक है आज हम दो टॉपिक आपको बताएंगे इस वीडियो में पहला IPC 307, IPC का मदलब इंडियन पैनल कोड होता है और 307 एक धारा होती है और हमारा जो दोसरा विश्य है वो है IPC 302 से 304 क्या है IPC 302 से 304 कब लगाई जाती है ये धारा इसमें सजा क्या है तो आईए देखते हैं फिर किसी को जान से मारने की कोशिश करने पर धारा 307 लगाई जाती है अगर आप किसी को धमकी देते हैं तो ये धारा लगाई जाती है कोई एक आदमी दूसरे आदमी को जान से मारने की कोशिश करता है और इस हमले में दूसरे से आदमी की जान नहीं जाती है तो पहले आदमी की उपर जान से मारने की कोशिश का चार्ज लगता है जो IPC 307 होती है दूसरा पॉइंट IPC 307 की सजा 10 साल की सजा मगर दूसरा व्यक्ति जादा घायल होता है अगर उस आत्मी को जादा से जादा चोट लगती है तो उसको उम्र कैद की भी सजा हो सकती है यानि की जिन्दगी भर के लिए ये नॉन कॉंजीएबल ओफेंस है मतलब पोली स्टेशन से बेल बिलकुल भी नहीं मिल सकती है उसको इसमें हाई कोट से बेल का प्रावधान है तो आईए अब देखते हैं दूसरा विश्य है जो कि यह हमारा 302 से 304 की धाराओं के वीज किसी की हत्या हो जाए तो हत्या करने वाले पर इंडियन पैनल कोड 302 लगाए जाती है मतलब इंडियन पैनल कोड 302 दूसरी तरफ अगर हत्या अंजाने में हो गई हो इरादा ना हो तो हत्या का मगर हत्या हो गई हो इसमें IPC 302 नहीं लगा कर IPC 304 लगाई जाती है IPC 304 मतलब अंजाने में बिना किसी इरादे के किसी की मौत हो गई हो तो IPC 304 लगता है उधारन के लिए मैं आपका एक एक एकजांबल देती हूँ आपने किसी व्यक्ति को जोड़ से डाटा और उसको हाट अटेक आ गया हो तो IPC 302 ना लगा कर IPC 304 लगाई जाती है thank you so much for watching my video please subscribe my channel and also press the bell icon